नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। आज एक फरवरी 2022 को मार्केट का सेंटीमेंट पॉजिटिव नज़र आता है। हज़ार से भी ज़्यादा स्टॉक एडवांस कर रहे हैं और तकरीबन साढ़े आठ सौ स्टॉक डिक्लाइन के फेवर में नज़र आते हैं। तो अब तक जो बजट बजट चल रहा था, बजट आया 90 मिनट में चला भी गया है। As a stock market investor या ट्रेडर हमारे लिए ना कोई बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ आई है, ना ही कोई बड़ी नेगेटिव न्यूज़ आई है। कौन से सेक्टर पर फोकस करना चाहिए, कहां पर निवेश कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में ओवरऑल मार्केट में क्या हुआ है वो डिस्कस कर लेते हैं। Nifty 50 1.37% ऊपर है, 550 के ऊपर क्लोजिंग हुई है। अगर 600 के ऊपर क्लोज होता तो और भी ज़्यादा पॉजिटिव होता। 38,500 के ऊपर क्लोजिंग देखने को मिली। बैंक Nifty में 1.4% की तेज़ी, अच्छी तेज़ी देखने को मिली। मिड कैप के बारे में बात करें तो 1.12% की तेज़ी है। स्मॉल कैप में भी आधे परसेंट की तेज़ी दिखाई पड़ती है। तो जनरली स्पीकिंग आज लार्ज कैप का दिन था। सेक्टोरल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो IT sector, FMCG, pharma sector, real estate sector में तेज़ी रही है और सबसे ज़्यादा तेज़ी आपको मेटल सेक्टर में देखने को मिली है। पीएसयू बैंक में बहुत दिनों से तेज़ी आ रही थी, आज गिरावट देखने को मिली। ऑटो सेक्टर में भी आज हमें 0.75% की गिरावट देखने को मिली है और एज एक्सपेक्टेड इंडिया विक्स हमें 9% क्रैश होता हुआ नजर आया। प्रीमियम्स आपको एकदम से डीके होते हुए नजर आए हैं। इवेंट के पहले एकदम टेंशन होता है, क्या होगा, ये होगा, वो होगा। इवेंट हो गया तो आपको सारे प्रीमियम्स गलते हुए नजर आए हैं। करेंसी के बारे में बात करें तो आज आपको रुपी वीक होता हुआ नजर आया है। यूएसडी आईएनआर आप देख सकते हैं 0.32% की तेज़ी है, तो डॉलर आपको 0.32% स्ट्रांग होता हुआ नजर आया। दूसरे करेंसीज के अगेंस्ट भी आपको रुपी में आज वीकनेस देखने को मिली है। कमोडिटी के बारे में बात करें तो क्रूड ऑयल आपको 0.4% ऊपर नज़र आता है। नेचुरल गैस में 2% की गिरावट है। गोल्ड में आधे परसेंट की तेज़ी है। सिल्वर में 1% की तेज़ी दिखाई पड़ती है। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो आज यूएस मार्केट्स में गिरावट हो रही है। S and P 500, Dow Jones और नैस्डैक तीनों में गिरावट हो रही है। तो जनरली अभी फ़िलहाल के लिए आज के लिए यूएस मार्केट्स डाउन जा रहा है। यूके मार्केट के बारे में बात करें तो स्लाइटली पॉजिटिव सेंटीमेंट है। फ्रांस में आधे परसेंट की तेज़ी है। जर्मनी में 0.78% की तेज़ी है। एसजीएक्स Nifty फिलहाल एग्जैक्टली 17,600 पे ट्रेड कर रहा है। जापान में तेज़ी है, हैंगसेंग इंडेक्स भी ऊपर जा रहा है। चेन्नई चेन्नई नहीं, माफ़ कीजिए, चाइना चाइना में आपको 1.4% की गिरावट देखने को मिल रही है। कोरियन मार्केट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी 1.8% की तेज़ी दिखाई पड़ती है। Nifty के इंट्राडे चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि शुरुआत बहुत अच्छी देखने को मिली, गैप अप ओपन हुआ, उसके बाद आपको साइडवेज मूवमेंट देखने को मिला, उसके बाद एकदम से गिरावट देखने को मिली, फिर आपको वापस रिकवरी देखने को मिली।
डे हाई के आसपास ही मार्केट आपको क्लोज होता हुआ नजर आया है। 17,600 का जो लेवल है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह दिखाई पड़ता है और डेली चार्ट पर भी ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देख पाएंगे कई बार यहाँ पर सपोर्ट लिया था, फिर जैसे ही ये सपोर्ट टूट गया ये रेजिस्टेंस बन गया था, फिर से यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, सपोर्ट लेने के बाद ऊपर गया, यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश की, फेल हो गया, फिर से उसी लेवल पर पहुँच चुका है। तो अगर 17,600 के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो आपको इमीडिएटली 18,300 के आसपास लेवल्स मिल सकते हैं। ऑफकोर्स 18,000 एक हर्डल है, लेकिन ओवरऑल 18,300 से पहले कोई बड़ा रेजिस्टेंस यहाँ पर हमें दिखाई नहीं पड़ता है। नीचे के साइड सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो फिलहाल के लिए एकदम शॉर्ट टर्म के बारे में बात करें तो 17,250 के आसपास आज जो लो बना था वो आपको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह नजर आएगा। वहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट अगर नीचे जाता है तो वापस बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। बैंक Nifty के बारे में बात करें तो बैंक Nifty में भी तेज़ी आई, यहाँ पर भी आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिली, यहाँ पर भी गिरावट हुई है, रिकवरी हुई है, लेकिन कंपेरेटिवली क्लोजिंग आपको Nifty 50 में बेहतर नज़र आती है। वो अपने डे हाई पर ही क्लोज होता हुआ नजर आता है, जबकि बैंक Nifty उससे स्लाइटली नीचे क्लोज हुआ है। डेली कैंडल के बारे में बात करें तो डेली कैंडल में आपको ओवरऑल बुलिशनेस ही नजर आती है, सारे मूविंग एवरेज के ऊपर है, ट्रेंड भी काफ़ी अच्छा नजर आता है। नीचे के साइड सपोर्ट के बारे में बात करें तो फिलहाल के लिए तो ये जो 20 डेज़ का मूविंग एवरेज है अब एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह नजर आएगा, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 37,500 के करीब है। यहाँ पर बहुत से मूविंग एवरेजेस हैं, यहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट हमें नजर आता है। रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो करंट मार्केट प्राइस जो है 38,500 का लेवल, ये एक रेजिस्टेंस की तरह ही एक्ट करेगा, क्योंकि यहाँ पर ये तेज़ी आई, फिर गिरावट देखने को मिली, फिर यहाँ से आपको ब्रेकडाउन देखने को मिला और भी गिरावट हुई थी, यहीं से बैंक Nifty आपको वापस नीचे आता हुआ नजर आया। तो अगर ये 38,500 डिसाइसिवली टूट जाता है तो 40,000 के लेवल्स तो हमें इजीली यहाँ पर दिखाई पड़ सकते हैं। तो फिलहाल आज तो बजट हो गया है, आज आपको तेज़ी नज़र आती है। मेरे हिसाब से उसका मतलब ये नहीं है कि कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर जाएगा। कई बार क्या होता है बजट में कुछ ऐसी चीज़ें अनाउंस हो जाती है जो कि कई बार क्लियर नहीं होती है, फिर बाद में मार्केट उसे रिएक्ट करता है, स्टॉक वाइज आपको रिएक्शन वो देखने को मिलता है, जिसके कारण इंडेक्स में भी वो परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलता है। पहले कई बजट में ऐसा हुआ है, लास्ट जो बजट था वहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, वहाँ पर कंटिन्यूस मार्केट ऊपर गई, लेकिन उसके पहले ज़्यादातर बजट में ऐसा ही होता है कि बजट के दिन पर आप ज़्यादा अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि मार्केट उसके बाद कहाँ पर जाएगी। उसके बाद कई बार गिरावट भी होती है और कई बार आपको तेज़ी भी देखने को मिल जाती है। एक अच्छा खासा मूवमेंट आपको बजट के बाद भी 5-6% का मूवमेंट नज़र आता है। अब ये मूवमेंट किस तरफ होगा ये तो हमें आगे आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन Nifty ऑप्शन चेन डेटा को एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर क्या संकेत मिल रहे हैं। थर्ड फरवरी के लिए तो आपको जो रेजिस्टेंस नजर आते हैं स्ट्रॉन्ग है 18,000 के आसपास, 18,500 के आसपास। नीचे सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो 17,000 पर हमें सपोर्ट भी नजर आते हैं और आज हमें एडिशन भी देखने को मिला है। पुट राइटिंग होती हुई नजर आई है, कॉल अनवाइंडिंग हो रही है, जिन्होंने यहाँ पर कॉल बेचे थे सबने अनवाइंड कर दिए, क्लोज कर दिए हैं और नए कॉल्स बेचे गए हैं इस लेवल पर अठारह हज़ार, अठारह हज़ार तीन सौ के लेवल्स पे हमें सेलिंग दिखाई पड़ती है।
तो अभी फ़िलहाल के लिए मार्केट में वॉलेटिलिटी हो सकती है, लेकिन ऑप्शन चेन डेटा के हिसाब से थर्ड फरवरी की जो एक्सपायरी की क्लोजिंग होगी इस रेंज में होती हुई नजर आ सकती है, सत्रह हज़ार से करके अठारह हज़ार की रेंज, वाइड रेंज है, लेकिन फिलहाल जिस प्रकार की वॉलेटिलिटी है ये कोई वॉलेटिलिटी के हिसाब से बड़ी रेंज नहीं कह सकते। पीसीआर अब भी ओवरसोल्ड है, 0.76 है, मैक्स पेन आपको 17,500 का लेवल दिखाई पड़ता है। बैंक Nifty के बारे में बात करें तो बैंक Nifty में भी हमें रेजिस्टेंस ज़्यादा स्ट्रांग नजर आते हैं in comparison to supports. Put writing होती हुई नजर आती है नो डाउट, लेकिन आपको कॉल सेलिंग ज़्यादा मात्रा में दिखाई पड़ती है और एडिशंस भी देखने को मिले हैं और पुट में जो एडिशंस हुए हैं मेजर आपको बहुत ही ज़्यादा फार अवे स्ट्राइक्स पे दिखाई पड़ती है। 0.7 का पीसीआर है, यहाँ पर भी ओवरसोल्ड है, 38,200 का मैक्स पेन है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा अगर 38,500 के ऊपर ये सस्टेन करना शुरू कर देता है तो आपको तुरंत ये सिनेरियो चेंज होता हुआ नजर आ सकता है, कॉल अनवाइंडिंग यहाँ पर देखने को मिल सकती है। F I I D I I activity के बारे में बात करें तो एफ I I's ने 22 करोड़ की सेलिंग की है, डी I I's ने ऑलमोस्ट 1600 करोड़ की बाइंग की है। अच्छी बात है, आज एफ I I's ने थोड़ी सी सांस ली है, लेकिन जिस प्रकार की गिरावट आपको इंट्राडे में देखने को मिली, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि यहाँ पर नंबर शायद ज़्यादा होंगे, बहुत बड़े फिगर्स में सेलिंग हो रही होगी, लेकिन ऐसा यहाँ पर नहीं हुआ है। रिजल्ट्स के बारे में बात करें तो अडानी पोर्ट्स के रिजल्ट्स आए हैं। नेट प्रॉफिट हमें सिक्स परसेंट वाई बेसिस पे नीचे जाता हुआ नजर आता है। रेवेन्यू आपको फ्लैट देखने को मिला। कंपनी ने उनका जो एफ वाई ट्वेंटी टू का रेवेन्यू गाइडेंस था वो भी अठारह हज़ार करोड़ से सत्रह हज़ार करोड़ कर दिया है। टेक महिंद्रा के भी रिजल्ट्स आए हैं। नेट प्रॉफिट 4.5% ऊपर जा चुका है। रेवेन्यू आपको 18.7% वाई वाई बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आता है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 5.2%। इंडियन होटल्स के भी रिजल्ट्स आए हैं। कंपनी ने कॉन्सोलिडेटेड प्रॉफिट रिपोर्ट किया है 96 करोड़ का, जो कि पिछले साल 133 करोड़ का लॉस था। तो ऑफकोर्स सिचुएशन आपको यहाँ पर बेहतर होती हुई नजर आई है। एडलवाइस के क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स आए हैं। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 127 करोड़ हो चुका है। रेवेन्यू में थोड़ी सी गिरावट हुई है। तो यहाँ पर भी तकरीबन 135 करोड़ का इनका लॉस हुआ था पिछले साल, जो कि 127 करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है। अच्छी बात है। टाटा मोटर्स के सेल्स नंबर आ चुके हैं। सेल्स 26% बढ़ चुका है जनवरी 2021 में, तो अच्छे नंबर नजर आते हैं। टीवीएस मोटर ने भी नंबर्स पोस्ट किए हैं, लेकिन उनके नंबर्स अच्छे नज़र नहीं आते हैं। यहाँ पर हमें गिरावट नज़र आती है। तीन लाख से ज़्यादा जो यूनिट सेल किए थे जैन 2021 में, उसके मुकाबले दो लाख साठ हज़ार के आसपास की हमें यहाँ पर सेलिंग नज़र आती है। अशोक लेलैंड के जो टोटल सेल्स हैं वो हमें छः परसेंट बढ़ते हुए नजर आए हैं, कोई बहुत बड़ा जंप देखने को नहीं मिला है। मारुति सुजुकी के जो नंबर्स हैं वहाँ पर भी हमें स्लाइटली गिरावट नज़र आती है, छः हज़ार व्हीकल्स कम बेचे हैं। महिंद्रा एंड महिंद्रा ऑटो के जो सेल्स हैं वहाँ पर हमें डबल डिजिट ग्रोथ देखने को मिली ट्वेंटी परसेंट की। तो एम एन एम के रिजल्ट्स हमें, रिजल्ट्स नहीं लेकिन सेल्स के नंबर्स हमें अच्छे नज़र आते हैं। I T D cementation ने 900 करोड़ का जो ऑर्डर है वो विन कर दिया है, तो स्टॉक में हमें यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली, अच्छी बात है। अब कल के लिए बहुत से स्टॉक डिविडेंड अनाउंस कर रहे हैं जिनके नाम आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर उसी प्रकार से आपको गिरावट देखने को मिल सकती है, तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। टोरेंट फार्मा, कॉनकॉर और ये शारदा क्रॉप केम है जो कि ज़्यादातर पॉपुलर नेम्स हैं, बाकी तो आपने ज़्यादा सुने नहीं होंगे। कॉस्मोफिल्स भी कई बार आपको चर्चा में दिखाई पड़ता है। एक डील के बारे में बात करते हैं, इनसाइडर डील होती हुई नजर आती है। आपको पता ही होगा Sterling and Wilson renewable energy जो एस डब्ल्यू सोलर का शेयर है, वहाँ पर एक्विजिशन हो चुका है, रिलायंस ने उसे एक्वायर कर लिया है, तो उन्होंने फिर से यहाँ पर शेयर्स खरीदे हैं। Eighty four lakh seventy six thousand two fifty one shares खरीदे गए हैं। ऑलरेडी जो इनकी होल्डिंग है 29.63% है और भी ज़्यादा शेयर्स खरीदे हैं, तो ऑफकोर्स ये अच्छी बात है। 28 जैन 2022 को ये खरीदारी हुई है, तो यहाँ पर आप फोकस बनाकर रख सकते हैं। रिलायंस ने यहाँ पर ऑफकोर्स माल खरीदा है तो उसका कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। एम्फोसिस से रिलेटेड भी एक डील हमें दिखाई पड़ती है, जो प्लेज किया गया था वो प्लेज रिलीज हो चुका है। देवाशीष सिंह ने प्लेज किया था 10,214 शेयर्स का, तो ये प्लेज हमें रिलीज होता हुआ नजर आया है एम्फोसिस से। बहुत बड़ा इक्विटी नहीं है क्योंकि 0.01% का ये मूवमेंट हमें देखने को मिला है, उतना ही हमें यहाँ पर डील होती हुई नजर आती है। अब कुछ इंट्राडे स्टॉक्स के बारे में बात करते हैं जहाँ पर आप फोकस कर सकते हैं कल के लिए। तो सबसे पहला स्टॉक है डॉक्टर रेड्डी। डॉक्टर रेड्डी में आप देख पाएंगे ट्रेंड लाइन आपको बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई पड़ती है। यहाँ पर ये रिस्पेक्ट करते आ रहा है, रेजिस्टेंस आपको यहाँ पर दिखाई पड़ता है और वापस डॉक्टर रेड्डी उसी लेवल पर पहुंच चुका है। तो अगर इस लेवल के ऊपर जाता है, जो लेवल है 4330 का लेवल, अगर इसके ऊपर स्टॉक जाता है, 5 मिनट का क्लोज देता है, तो वहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं। आधे परसेंट का स्टॉप लॉस रखना है और एक परसेंट का टारगेट रखना है। दूसरा शेयर है आईजीएल। आईजीएल में भी आपको एक ट्रेंड लाइन दिखाई पड़ती है, रेजिस्टेंस आपको दिखाई पड़ता है। एक्चुअली इसके ऊपर ये क्लोज हो भी चुका है, लेकिन एक राउंड ऑफ लेवल है 400 का लेवल और यहाँ पर ये एक रेजिस्टेंस भी है। तो अगर ये स्टॉक आपको 400 के ऊपर जाता हुआ नजर आता है, 5 मिनट का क्लोज दे देता है, तो यहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं। आधे परसेंट का स्टॉप लॉस, एक परसेंट का टारगेट। नेक्स्ट स्टॉक है हैवेल्स। हमने इसे कल भी डिस्कस किया था कि अगर ये 1190 के ऊपर जाता है तो आप खरीदारी कर सकते हैं। 5 मिनट का क्लोज देना चाहिए, लेकिन 5 मिनट का क्लोज नहीं दिया, वापस ये नीचे आ गया था। तो अगर फिर से आज हमें तेज़ी नज़र आती है, कल हमें तेज़ी नज़र आती है, 1120 के ऊपर आपको 5 मिनट का क्लोज मिल जाता है, तो यहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं। सेम आधे परसेंट का स्टॉप लॉस और एक परसेंट का टारगेट रखना है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आता है। Thank you, stay happy, happy investing.